आज हम यहाँ बना रहें जो खजुर की थणड़ाई है यानि कि रचते ठंड़ाई ठेश्ट हना रहें तब भुएखंगे अच्छा होता है आज में थोड़ा डिफरेंट बना रही हूँ यानिकि गर्मी में यह उसको बहुत प्रिफर कर सकते हैं और बच्चों को भी इस पैसे ले तो लेस टार्ट इट चलिए जबू शुरू करते हैं तो इसके लिए मैंने कुछ सामान ली है तो यहां पर मैंने भिगो हुए यानि के मारे जब बादाम होते ही इसको चार पंच खंटे के लिए मैंने भीगो दिये थे तो यह भीगो हुए जेशाथ आलमें और यहां पर तोड़े खजूर यानि के मारे डेड्स है एक इलाइची में लिए और थोड़ा में पिस्ता लिए आप इसके जगा पिर काजु भ जार में डाल तोड़ी यहां पर हम सबकु सब भड़ा पड़ बना रहे हैं और यहां पर थोड़े पिस्ता चो भी इसके अंदर लिए दोड़ कर देना चाहिए और चुछर का टेस्ट बहुत अच्छा होता है और बच्चों को चाहिए बच्छे दूध पीने में जिजक्त तो यहां पे इस तरहां से थोड़ा अप्डिक्स Kn में थोड़ाइ, टोड़ाइ तो नहाँ है कर सकते हैं लेकिन इस में जो अच्ची आरोबा निकलती है और यहां पर मैं एक कप दूद ले रही हूँ, अगर आप इसके अंदर मलाई है तो मलाई भी डाल सकते हैं, तो मलाई डालने से बहुत अच्छा लगता है, यहां पर मैंने चीनी डाल दी, यहनी कि सुगर डाल दी, मीठा आप अपनी हिसाब से कम ज्यादा भी ले सकते हैं, अगर कम प्रिफर करते हैं, तो कम चीनी डालिए, तो इसको हम ढखेंगे, इसमें थोड़ा आइस क्यूब्स डाल दी, तो जिस टाइम पर हम इसको मिक्स करेंगे, तो आइस क्यूब्स के साथ मिक्स करेंगे, तो अच्छी वाली ठंडाई बन जाएगी, बन चुके हमारा प पटापट बना सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं, और मेमान आए तो बहुत ही जल्दी बना सकते हैं, इसके उपर थोड़े ड्राइफ्रूट्स डाल दी, रोस पेटल डाल दी, बन गया हमारा, क्विक इंस्टांट ठंडाई, तो अगर आपको रेसीपी पसंद आई तो लाइक केमेंट जार कीजिए, और मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, और एक सब्सक्राइब कर दीजिए, मिलते हैं किसी नेक्स्ट मैसेदार वीडियो में, कलरफूल यमी वीडियो में, मिलते हैं